आपका स्वागत है आई शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज के समचार पत्रों में विद्यार्थी जीवन जैसे मंदित कौन कौन से सूचना है तो वीडियो को जल्दी से लाइक करते हैं शेयर करते हैं और जिन चातरों ने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब न किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब करें ताकि आप लोगों को इसी प्रकार की अथेंटिक अब्रेट से सबसे पहले मिलती रहे हैं सबसे पहले सूचना है सहायक अध्यापक वा प्रवक्ता को राजपत्रित गोशित करने की मांग की गई है हाल में उत्तरा खंड की सरकार ने ऐसा ही किया है ऐसे में प्रदेश सरकार भी इसे गोशित कर सकती है अगर चाये तो संग के प्रांति अजदक्ष रामेश्टर प्रसत पांडे ने अपर मुक्षच्यू मादमिक सिक्षा दीपक कमार को पत्र बेज करके कि एक ही पदपर उ यह सरकार का एक तोफा हो अगली सूचना है केजी में नर्सिंग भरती परिक्षा अब आफ लाइन होगी KGMU में nursing बर्ती परिक्षा में बड़ा फिर बदल किया गया है परिक्षा से एन वक्त पहले यह तब दिली की गई है अब बर्ती परिक्षा आनलाइन की बजाए आफलाइन होगी आनलाइन में ज़्यादा धांदली होने लगी है आप लोगों ने देखा होगा कि उत्तर परदेश दरोगा भरती में क्या हुआ इसकी बाद में ही यह चर्चा भी थी पुलिक्षा कराई जाए इसी तरीके से आप लोगों ने देखा होगा वह एक बार Cetate की परिक्षा करवाई गई थी लेकिन बहुत जादा Cetate में धांदली में थी ती, उसके बाद में फिर Cetate की परिक्षा आफ्लाइन की गई अब धीरे जायतर बज़ती बोड़् यह सूच रहे हैं कि जो धांदली है वह पर आप लोग देख सकते हैं कि एक बा मिनेट से जारी किये गए जुन 2023 को KGMU ने नर्सिंग आफीसर के 1290 में पदों पर भरती के लिए विग्यापन जारी किया था देश भर से तकरीबन साथ हजार से ज्यादा बरती ने आवेदन किया था टेंडर जीतने बाद परिच्छा की जिम्मेदारी महसर्स एडू टेस्ट को मिली थी और कंप्यूटर आधारित टेस्ट से बरती होनी थी इससे पहले लोहिया संस्थान में नर्सिंग बरती की जिम्मेदारी भी एडूस टेस्ट को मिली थी यह बात जो मैं भी बता रहा था आप लोगों को जो लोहिया संस्थान की बरती आई थी उसकी है परिच्छा में काफी गलबड़ी उजागर हुई थी और इससे सरकार की कई राजियों में परिच्छा केंद्र बनाए गया थे और जिस पर अबरती ने पती जाईर की थी और उसके बात केंद्र में संसुधन हुआ है फिर केंद्र में गलबड़िया उजागर हुई थी परिच्छकों को बंदक बना लिया गया और कंप्यूटर में खामिया मिली सबक लेते हुए कि अमी प्रशासन ने आनलाइन परिच्छा से तौबा कर लिया कारे परिच्छत में बताया कि अधिक जयातर आवेदक यूपी के हैं और एक सेधिक राजियों परिच्छकर में अड़िचन आ सकती में आपको बता दूं कि स्टाफ नर्स की जो भर्ती का ज बहुत ज्यादा जो विद्यारती है इसे जुड़े इसमें केवल उत्तर प्रदेश लोग सेवा आयोग पुलिस कॉंस्टेबल यूपी ट्रपल सी ही नहीं बलकि किसी भी अधर इस्टेट का कोई विद्यारती है तो दूसरे इस्टेट की परिक्छाओं के मांक्तिस्ट और जो पूराने पेपर वगयर है वो मिल जाएंगी चाए वो बैंकिंग की बरती हो चाए वो एससे की बरती हो या कोई अन्य विवागी बरती हो आप लोग यहां पर देख सकते हैं सारी बरतीयों के जो मांक्तिस्ट है वो इसमें उपलफद है वीट को बाहर कर दिया गया है और इसलिए बिलेट के विद्यारतियों का कोई इंट्रेस्ट नहीं बचा है TET की मार्क सीट में और यहां पर लिखा है कि प्राइमरी TET के 4,43,000 प्रमाल पत्र भसे है हाला कि मामला अभी भी कोर्ट में है अगली सूजना CGL 2023 की है CGL 2023 की Tier 2 परिचा 26 तारिक से सभी विद्य कार्थियों की एड्मिट कार्ट जारी कर दिये गया है लिका कम्बाइंड ग्रेजविट लेविल 2030 की Tier 2 परिचा 26 और 27 अक्टूबर को होगी CT नर्सरी और NTT के लिए पंजी करन कल से उसके बारे में विग्यप्ति भी आज के पेपरों में है लिका परिचा नियामक परादि आनलाइन आविधन पूर्ण कर प्रिंट लेने की अंतिम तारिक 30 अनुमर तयकी गई है अबर्थियों के लिए आई सीमा भी ने धारत की गई है एक जुलाई 2023 को आविधन करने वालों की उम्र 18 साल से कम और 35 साल से अधिक नहीं होने चाहिए CT नर्सरी NTT परसेशन के वाल म कि गाजीपुर के प्रतों की छत का किराय के कमरे में मिला शोलेगपाल के लिए हुआ था चैन लेकिन चैन में भी विध्यार्थी को असंका थी कि उसको बाहर कर दिया जाएगा चूंकि यह विध्यार्थी चाह दिव्यांग था और OH में OL के टिगरी में आता था इसने एक कि मादम से जानकारी भी थी और यहां पर देख सकते हैं कि लिखा हुआ है कि प्रदर्शन के लिए यह विध्यार्थी काई बार गया था और मांग रखी थी कि OH और OL के विध्यार्थियों को भी लेक पलबर्थी में शामिल किया है हमारी रिक्वेस्ट यही है कि हमारी मैंगों को जल्दी से जल्दी पूरा करें आयोग यहीं चाहता कि सब सब कुछ वो लिभाग तोड़ी काटेगरी बता रहा है इसलिए हमारी मैं यह कि OH काटेगरी को उन्हों सामिल करें लेक पाल वर्थी आप O.H में किस काटेगरी में आतres नहीं से चला है यहां देख सकते हैं आप लोग दोस्तों की है उसके साथ वालों की कभी विद्यार्थियों के उपर इतना ज्यादा प्रेशर किसी को भी नहीं देना चाहिए जैसे यहां पर देखिये लिखा हुआ है कि हार्ड अटेक से हुई प्रत्रों की चात्र की मौत यह अभिसे की बात हो रही है इश्यर अभिसे की आत्मा को स्वान्ति प्रदान और घर वालों को इतना बड़ा दुख सेहन करने की शक् सब इसके लिए सभी निकायों से कीन तीन बार रिक्तियों की जानकारी मांगे ती लेकिन अब तक पुल साथ सो बासट में से मात्र चौरासी निकायों में ही ऐसी सूचना दिए ऐसे में लोग सब चुनाओं से पहले भरती प्रक्रिया सुरू हो पाना मुस्किल लग रहा है निकायों में समुगा और घा के 47 सो से अधिपद खाली है सासन ने इन पदों पर भरती की प्रक्रिया जल्द सुरू करने के निर्देश दिये थे और इसके लिए इस्ठानी निकाय निदेशाले ने वीती चार अक्तूबर को अंतिमी रिमाइंटर भेज करके रिक्तियों का बेवरा भेजने को कहा था इसी महीनी की बात हो रही है चार अक्तूबर की और चेताओनी भी दी गई थी कि बेवरा अनवार रूब से बेजने के निर्देश दिये हैं तो यह फिर से रिमाइंटर भेजा गया है देखते हैं कि पदों का बेवरा आता है या नहीं आता और अगर पदों का बेवरा आ जाता है तो हो सकता कि लोग से चुनावों को पहले पहले आप लोगों को नगर निकायों के भरती के जो से गया पने वो देखने को मिल जाए यह सुझना अन्य समतात पत्रों के मादम से भी दी गए है सरकार का जो आउट्सोर्सिंग का वियान है वो जारी है लिखा है पढ़े लिखे ज़्यादा है तो छोटी नौकरी से रहें दूर आउट्सोर्सिंग के चतुत स्रेनी के पदों पर इंडर से ज़्यादा पढ़े होंगे अपात्र अभी यह देखा भी गया है कि जो बहुत ज़्यादा योग विद्दार्थी बिचार दिया यह मन से काम नहीं करते हैं तो इसको देखती वे यह नीटी बनाई गई है पांथ हजार चाहजार रुपए में काहे को कोई काम करेगा लिखा नीचे यहां पर प्रदेश सरकार आउट्सोर्सिंग से होने वाली कर्मचारियों की भरती विवस्था में बड़ा बदला में आउट्सोर्सिंग के जरिए कर्मचारी रखे जाते हैं लंबे समय से कर्मचारी सेंग्ठन इन लोगों के सोचन की सिकायतें कर रहे हैं मुख्यमंत्र योगी अधितनात्र नहीं इस वेवस्था में सुधार की निर्देश दिए हैं और इस संबंद में स्रम विभाग की एक कैबिनिट प्रस्ताओं 10 अक्टूबर को भी जाता है सियम के सजाओं को सामिल कर बने नए प्रस्ताओं पर अगले ही दिन मुख सेची दुर्गा संकर मिस्टर ने बैठा करके इसे अंतिम रूप दे दिया लिखा हुआ है कि तीन लाग से जाता कर्मचारी आउट्सोर् नीचे लिखा स्थितुर स्रेंडी दिलिपनी की तरतिय स्रेंडी तकनी की वह सुपरवाइजरी की भरतियों में कोई वेटिंग लिख नहीं बनेगी जगह खाली भी तो नहीं बरती होगी ऐसे पदर जो मानकी क्रत सूची में नहीं है वह जिस पर कोई विभाग तैनाती कर गया और आज इसकी लास्ट डेटर जो विद्धार्थी एड्मिशन लेना चाहते हो बीए बीएस्टी बीकाम इत्याद में तो विद्धार्थी एड्मिशन ले सकता चाहे उन्होंने C.U.E.T. दिया हो या चाहे C.U.E.T. ना दिया हो वो सीधी प्रवेस्ट ले सकता उत्त किसी समझार पत्र में 30 परिस्ट आरचां की बात की गई है किसी में 20 परिस्ट नोटिफिकेशन आने देजिए तब ही देखेंगी पूरा वीग्यों सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद